फाइनली जो सबका दिल का आर्मा था ओ पूरा होने जा रहा है क्या पूरा होने जा रहा है जो सबका दिल का आर्मा था Quick Revision Marathon Course Quick Revision क्यूं करना है सबसे पहले आप इस बात को समझे कि इस धर्ती में आगर इनसान के दिमाग में एक बार कोई चीज घुसता और रहे जाता तो इनसान का दिमाग जो है अब तक फाट गया होता क्योंकि जब तक garbage को out नहीं करोगे तब तक garbage इन नहीं होगा इसलिए भगबन ने ऐसे जुगर लगाया कि बंदा रिवीसा नहीं करेगा तो उसका दिमाग में कुछ नहीं रहेगा नहीं मेरा girlfriend जो बात बताती है वो मुझे याद रहे जाता है तो आप ऐसे क्यों ही बताते हो जैसे मेरा girlfriend बताती है so that कि हम उस तरह से किस तरह से उस तरह से उतना effectively याद रख सकते है बेटा एबाद धन रखे आपका girlfriend का बात भी इसलिए याद रहता है कि उसको आप बार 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 रिवाइस करते रहते हो रिवाइस करने के लिए किताब, कॉपी, पेन लेके बैठना जुरूरी नहीं होता है रिवाइस करने के लिए आपका brain में ओचीज दूबारा चलना चाहिए इसके चक्कर में चाहे पढ़ाई हो और चाहे girlfriend ने क्या बोली थी उसका याद रखना हो रिवीशान is essential और रिवीशान करने का इच्छा जिसका नहीं होता है ऐसा कुछ student हमें मिलता है जिसका रिवीशान करने का इच्छा नहीं होता है तो जिसका रिवीशान करने का इच्छा नहीं होता है उस बन्ना वो बन्ना कभी भी कभी भी आज तक कुछ क्वालिफाई नहीं कर भाया I love my girlfriend very much ठीक है भाई सब को अगर girlfriend है तो girlfriend को you should love ठीक है and that should be यह बाद धन रखे यह मंडल का एक थियोरी है जो बन्ना आपना बीबी से प्यार नहीं करता है उसका जिन्नेगी बेकार है इसलिए आगर आपना girlfriend भी है और उसके साथ आप जगडते हो तो इसका मतलब आपका जिन्नेगी बेकार है तो थोड़ा सा और चीज हमें देख लिया जाए और उसके बाद हम सुरू करते हमरा आज का कर्जक्रम सबसे पहले धन रखे और इंडिया मॉक टेस्ट है एवरी संडे जैन्वरी टू से थर्टी तक और उसके लिए अभी से इन्रोल करें अल इंडिया मॉक टेस्ट जो आपको देख रहा है यह आपका QR कोड है इस QR कोड से भी आप इन्रोल कर सकते है और क्रैक विट कॉमबेट जो कॉमबेट होता है वो ट्वेंटी मिनिट का होता है इलेवन एम तो इलेवन थर्टी तक हमारा हो चुका है आपने अगर इस बार मिसके आगले बार दे और खूस रहोटें लाइब कोड यूज करें खू दो से पांच दो से पांच है तो रिवाइस इंडिया मॉक टेस्ट है एक इस का पैटन में होगा उसके लिए इन्रोल करें जहां भी जोरोत पड़ेगा खूस रहोटें लाइब कोड मेरा है उसमें अगर आपको डिसकाउंट लेना है तो दस परसंट डिसकाउंट मिल जाए है उसमें भी आपका खूस रॉटें लाइब को डिसकाउंट ले अडिसकाउंट ले फांडेशन स्पार्क खूस रॉटें लाइब को डिसकाउंट ले एंडिस इस इस दा मेथाड जो हमें यूज करना चाहिए और यूशूड तो मेरा ए कहानी खतम हुआ नाउ आएम गोइ और मंडल एक दुनिया था जब मैंने पड़ाने नहीं आया था ठीक है तब तक दुनिया एक अलग था उस टैब में उस टैब में प्रोडाक्सन एक ऐसा सब्जेक्ट था जिसमें हार बनना देश का पुरा कंट्री का हर बनना जो है डरता रहता था कि इसमें साथ मार्स नह पाता है कुछ ऐसे भी टीचर थे जो लोग लगता था कि बहुत नॉलेज़ेबल है लेकिन को सब नहीं कर पाते थे में प्रोडेम ना तो टीचर से हो पाता था ना तो स्टूडेंट से हो पाता था प्रोडेम तब मंडल आया और उसके बाद देखा कि देखो अगर गेट म इसमें भी जितना टॉपिक से को सब्सक्राइब ना पढ़ना है जहन रखें कि यह नहीं होता है कि हमने पूरा छोड़ के जाए तो क्या करना होता है जितना टॉपिक से को सब्सक्राइब ना कराया और गेट का पूरा हाल देख लिए मतलब 17 क्वेस्टेंट से मालब 18 18 19 17 म मतलब हमारे हिसाब से 18 मार्स का तो कुश्चन आ जाएगा और उसके लिए निश्चिन रहे और आई-एस में सफिसेंट है आई-एस में भी सफिसेंट होता है तो अभी हम जो सुरू कर रहा है मेराथन कोर्स दैस थियोरी ऑप मेटल कटिंग तो एवरिवान पाटिसिपेट पूल मेंस ओल टपक करऊंगा अइसा नहीं कि आथा करके छोढ़ देंगे तो सबसे पहले हमारा जो है कि जो जुगाड इस ओरड का जो meaning है एक क्या है जुगाड वर्ड मंडल यूज करने लगा फिर Oxford Dictionary वाले ने इसको ओ कर दिया ओ लोग ने किया कि the world's most trusted English Dictionary Oxford has officially accepted the word जुगाड in their latest update according to the dictionary noun है जुगाड एक noun है means a flexible approach to solve a problem that uses limited resource in an innovative way तो आगर आपको जुगाड वर्ड का मतलब नहीं पता तो आप Oxford Dictionary से देख सकता है कि इसका मतलब यह है कि हमारे पास resource limited है बताए यह what is your resource resource is time और आपके पास time अभी यह आभी नहीं जब से पढ़ने आये थे तब से भी नहीं था क्योंकि आप चार साल का course चार माहिनस में खत्म करने आ रहे थे तो जब से आप पढ़ने आये थे तब आप यूज करना चाहते हो तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए इनोवेटीव ओए जो मंडल के पास जो जुगाड़ है इसके चक कर मैं मंडल जुगाड़ इसका दुनिया में यह चीज से फिमास हुआ है मंडल जुगाड़ पहले मैं बताता रहा फिर ऑक्सपोर्ट बाले आपको तुरंत में यूज करें आगर आपके पास नोट नहीं है अभी नहीं है अब नया हो तो मंडल का नंबर में वाट्सप कर दे और उसके बाद आपको तुरंत मिल जाएगा तुरंत आपको यह मिल जाएगा इसका जो कोसें सेट है कंप्लिट अपका स्टाडी में ट्रिया प्रोवाइड़ इन पीडेफ फॉर्म और जेरोक्स करने का फॉर्म है जैसे इसका बैग्राउंड ब्लैक है आप जेरोक्स नहीं कर सकते तो उसका आपका बैग भुसता है उद्ना करा जाएगा ऐसानी कि सारे प्यो आई को कराने के लिए हमारे पास अभी उद्ना टाइम अवेलेबल नहीं है हम कोई क्रीविशन में जा रहा है सबसे पहला होता है मैनुफेक्टरिंग वर्सस प्रोडक्शन जो आपको काल से पर्सों से साधियों से बत मैनुफेक्टरिंग is a process of converting raw materials into a finished product by using various processes, machines and energy this is the manufacturing then what is production production means you are converting input to output yes you are converting input to output तो input क्या है आपके पास input होता है converting input production is a process of converting input into output तो input क्या है input anything input can be anything input can be anything add आपका output क्या है output is the finished product तो प्रोडक्ट होना चीए बलने ऐसे नहीं जैसे माल लीजे movie बन रहा है तो movie का जो होता उसका बलता प्रोड़क्ट्स प्रोड़क्शन हाउस क्यों बलता है उसको वहां आप उसको प्रोड़क्शन हाउस क्यों बलता है ना उसका कारण है कि movie जो आप बनाते हो जैसे movie बनाते हो उसमें manpower is the input and movie is the output तो उसको हम क्या बोलेंगे production क्या इडिस मैनुफेक्चरिंग नो इडिस नॉट मैनुफेक्चरिंग तो आपने एक गियर बनाया तो इसका क्या होगा गियर मैनुफेक्चरिंग हो जाएगा तो आपने एक गियर बनाया तो उसमें कुन सा जाएगा मैनुफेक्चरिंग को आपने एक गियर बनाया आपने एक बियरिंग मैनुफेक्चरिंग किया तो रो मेट्रियल से ऐसे आपने एक बियरिंग मैनुफेक्चरिंग किया तो उसका नाम हो जाएगा क्या मैनुफेक्चरिंग सवाल यह है क्या manufacturing को हम production नहीं बोल सकते बिल्गुल बोल सकते हो क्यों बोल सकते हो ना manufacturing में इसका raw material था पहले इसको manufacturing हमने किया था तो इसका पहले क्या था raw material था और आप क्या है finish product तो raw material से finish product बना इसको हम manufacturing बोल ला है लेकिन हम इसको प्रोडाक्शन बोल सकता है इसके चक्कर में प्रोडाक्शन बोहुत ज़्यादा एरिया कबर करता है बोहुत ज़्यादा चीज कबर करता है और मैनुफेक्चरिंग सिर्फ तब होगा जब आपने प्रोडाक्ट बनाते हो सिर्फ तब होता है जब आप लिखांगा उक्स सका मतलब होता है कि मैंफेक्ट्रिंग का ढोमेंमें मैंनेंन का जो कबारेंगे औहों थोड़ा जदा है इस के लिए और मैंनिय। को आज के जमाने में दुनों को बराबर बरवर बरवर मान लेता है दोनों को बरवर बरवर मान लेता है लेकिन दोनों बरवर नहीं आज के जमाने में इसको यूज किया जाता है इन्टरे्चेंजिभली नेस्ट डॉपीग होता है classification of manufacturing प्रॉसे शेपिंग और फ़र्मिंग इसका मतलब सेपार में नहीं नहीं है। सेपिंग और फ़र्मिंग का मतलब है promotin spaghetti schedule सेब चेंग किया जाएगा जैसे आपने rolling, forging, extrusion, drawing इस सब में क्या करते हो metal को deform करकर के deform करकर के product बनाते हो इसलिए इस का नम होता है shaping और forming, shape change और form change and दूसरा होता है joining, जितना भी joining process है आपने जितना भी पढ़ा, कौन-कौन सा पढ़ा welding, braging, soldering, nutball से joining screw से joining, fastener से joining जितना भी joining process होता है वो क्या होता है आपने आर नोन एस joining process removal, जो हम metal cutting करते है जितना भी metal, निकल निकल के निकल निकल के product बना रहा है यह होता है अपका removal process and आता है regenerative manufacturing regenerative का यहाँ पर मतलब कहा है यह ऐसा manufacturing process है ऐसा manufacturing process है जिसमें जिसमें हम layer by layer पर मतलि जिसका actually हमारा जमाण है जो add a है देट सेटरीश मेनुफेक्ट्रीग यह डिए डिए मैनुफेक्ट्रीग तो आज के जमाने में जो हमारा use of gate का silabus में भी है दैट सेटरीट मैनुफेक्ट्रेशरींग तो थोड़ देख लिया जाए कि होता कैसे है तो आगर आप देखें कि इसका एडिटीव मैनेफेक्चरिंग और रीजनेरिटीव मैनेफेक्चरिंग किस तरह से होता है किस तरह से होता है तो यह उनका एडिटीव मैनेफेक्चरिंग है यह सबसे पहले हमारे पास एक अब्जेक्ट स्टुडियो सॉप्ट्वेर है घृष jesteśmy ने 16 कंड लिया जो हमारा ओल्रेडी czyट फाइल बना हुआ था अब इसको हमने बिल्ड कवांड दिया तो ऐसे एक लेयर पैदा हुआ फिर ऐसे दूजरा लियरपैदा हुआ फिरर मीडियम, okay, I am teaching now in English medium, that is Indian English mixed, so now there is some support material and we have to remove that support, तो यह support को remove कर दिया जाए, ऐसे water jet से इसको remove कर दिया गया, तो यह आपका होता है regenerative manufacturing, यह आपका होता है regenerative, पट इसका सबसे जो top application है, regenerative का जो सबसे top application है, वो क्या है, ना वो होता है additive manufacturing, जो आपका सबसे top application है, वो होता है additive manufacturing, ठीक है, तो GE, जो कमपानी है, यह लोगों ना देखो कैसे, इसको प्रेडिय किया, कि this is the product we have to produce, तो हमारा यह product को produce करना है, additive manufacturing से, तो पहले आपने क्या कैस को slice down करेंगे, यह आपका software में होगा, software में इसे slice down कर रहा है, उससे data जा रहा है, कि इसके पास data जा रहा है, आपका 3D printing machine के पास, 3D printing machine क्या कर रहा है, एक ऐसे powder का layer बनाया, उपर से laser से, उतना location में laser दिया, जितना में metal deform करना है, जितना में metal को मलब joint करना है, फिर एक platform को नीचे किया, थोड़ा सा और layer बनाया, ठीक है, उसके बाद उसको laser से जलाया, फिर एसे जो platform है, उसको नीचे करते जाना है, और आपका उसको laser देते जाना है, तो इस तरह से हमारा product बन जाएगा, तैसे करके product manufacturing हो जाता है, and this is the manufacturing method, जो product manufacturing करना है, इस तरह से manufacturing करना है, आपको दिमाह में घुसा कि regenerative manufacturing और rapid prototyping होता कैसे है, and इसका use जो है, आज के जमने में हम क्या बोल ला है, आज के जमने में कौन सा बोल ला है, आज के जमने में इसका use है, that is additive manufacturing जो हम use करते है, तो I am sure कि आपको यह बात clear हुआ, and English में अगर बोलेंगे, in English, production of solid products in layer by layer from raw materials in different forms, that is production of solid products, yes, production of solid products in layer by layer from raw materials in different form, जो होता है, that is, regenerative manufacturing, and इसका जो सबसे best application है, वो होता हमारा additive manufacturing, ओ, regenerative का ही हिस्सा है, लिकुइड से अगर करोगे, तो इसका मोता है stereolithography, अगर आपने powder से करोगे, तो selective sintering, अगर आपने बोला नहीं मैं तो sheet से करोंगा layer by layer, उसका नमता है laminated object manufacturing, और से करोंगे, तो fdm fuse deposition modeling, यह अपका पूरा कहानी है, and very rapid process है, आपको जैसे मैं video दिखाया, सेम चीज़ यहां पर बनाया गया, इब इस इस दा प्रोड़क्ट वेप्रोड्यूस, आपका software में ऐसे slash down करता है, एक slash का code आपका 3D printing machine में जाता है, and एक layer बनाया, दूसरे layer बनाया, तीरे layer बनाया, ऐसे layer by layer, layer by layer manufacturing करता रहता है, and that is the original manufacturing, तो आपको पूरा कहानी मैं बता दिया, machining, जैसे ही बुले जाता है machining, इसका सबसे पहला भी से होता है, क्या करना है, एक metal, जिसका how to shape है, मतलब हम जो चाते है, ओ dimension का, ओ surface में इसका नहीं है, उसको हम काट काट के, काट काट के, dimension surface में बनाएंगे, काट काट के, काट काट के, dimension surface में बनाएंगे, तो English में क्या होगा, what will be the English for this case, English में हो जाएगा, machining is an essential process of finishing by which jobs are produced to our desired dimension and surface finish by gradually removing the excess material from the, from the preformed blank in the form of chips with the help of cutting tools, move past the work surface, यह जो preformed blank है, that is very important word, here, here, this is a very important word, that is known as preformed blank, उन सा ब्लेंग, यह जब का, preformed blank है, preward का मतलब के होता है, बनना तो preward का बहुत सारे समझा समझता है न, ठीक है, pre-marital, तो ऐसे जो है कि आपका pre मतलब है, वो हुआ यह नहीं, मतलब जैसे मानलो, हमें एक round product बनाना है, तो आगर हम एक round product बनाना है, तो हम round tap का product लेके ही शुरू करेंगे, उससे थोड़ा dimension जदा रहेगा, diameter लंबाई सर जदा रहेगा, उसको cut-cut के हम उसको थोड़ा आपना जो dimension है, बना देंगे, लेकिन जो blank से हम सुरू करेंगे, ऐसा नहीं होता है, कि हमें ऐसे एक circular product बनाना है, और हमने ऐसे rectangular से शुरू किया, इससे यह नहीं बनेगा, तो किससे बनेगा, आगर हमें ऐसा dimension का बनाना है, तो इस थोड़ा जदा dimension, जदा लंबाई का जो चीज़ रहेगा, उसका metal कटके हम product बनाता है, तो अगर एबात धन धन रखे कि pre-form blank आपको चाहिए, मेशिनिंग करने के लिए pre-form blank आपको चाहिए, चलो एक दिखाता हूँ वीडियो, तभी आपको clear होगा कि कैसे होता है, नहीं तो यह दिमाए में घुसता नहीं है, यह बात दिमाए में घुसना मुस्किल है, क्या pre-form, what is this pre-form, pre-form, क्या बात हो रहा है pre-form का, तो चलो एक मेशिनिंग देखता है, आपको देख रहा है कि मेशिनिंग या, यह आपका गूह रिंग कमपनी है, उसका मेशिन है, ठीक है, तो इसमें ए जो इनका मेशिन है, तो एक्चुली देखा कि हमारा जो पर्फेक्शन में कैसे लाया, कि this is the cutting tool, this is a milling cutter, this is a milling cutter, इसमें बहुत सारे में जो इसका यह देखिए, कि पहले आपने एक rectangular type का block लेके आया, जिसका नाम है pre-form blank, जिसका नाम है pre-form blank, एन इस pre-form blank को, आपने क्या कर रहो, cut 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 camera रहो, ऐसे cut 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 मना रहो, तो आप क्यूं cut or why you are cutting this material, ऐसे छिलका निकालते क्यूं जा रहो, जब तक हमारा desire dimension नहीं बन जाता है जब तक हमारा desire surface finish नहीं बन जाता है तब तक हम नहीं चुड़ेंगे यह होता है आपका ultimately भी से and this is machining क्या खुन में घुसा machining कैसे होता है इसके लिए जो आंग्रेजी लिखा था यह आंग्रेजी पड़पड की आगर ऑप समझने का कोजिस करोगे दिमाख फूख जाएगा इसलिए बना था कि करना क्या है बेटा क्या करना है हमें क्या करना है 매chining करके हमें and surface finish लाना है 매chining करके क्या करना है desired dimensions and surface finish लाना है कहां से उससे हम excess metal को काटते रहेंगे free-form blank से क्या बनेगा छिलका निकलता जाएगा आपका cutting यह जो प्रोड्यूस होता है वह होता कैसे है यह प्रोड्यूस होता है कि आपका प्री फॉर्म ब्लैंक से तो आई थिंग इट्स फ़ियर फॉर एबरिबरी इट से लियर फॉर एबरि फॉर एऑर कि मेसिणूर प्रोसेस होता है इसमें आपका इंडि मैं अबजीनàn आप्जेक्टिव क्या है ना मेंचे 6VID- student अच्चानल के के की मेशीन टूल किया होना चे पहला पॉंठ हो जागा तरी इस नौन पॉटेबल आवर अपरेटेग या पिकर दूजरा कंडिशन ता पावर अपरेटेट था होता है reasonably valued तिसरा करने संदा रजिनले वालोट दिवाइस फॉर सिस्टेम और दिवाइस इन इनर्जी इस एक्समेड प्रोडूसे जॉप्रूसे जाएड साइड से पॉदा फिनिस रिमुविं एक्शस मेट्रियाल प्रिफर्म ब्लैंक इन फॉर्म उप सीप्सूर्ण the help of cutting tool यह आपका चार होना ची तब जैसे ही बोला जाएगा जैसे ही बोला जाएगा की machine tool इसमें एक चार condition satisfy होना ची पहला हो जाएगा non-portable येस फास्ट पांट non-portable power operated reasonably valued and cutting tool उसमें होना ची लेद is not a machine इट इस अब मेशीन टोल लेद इस नोट ऑमीशीन इट इस आउ इस टोल ऑधी माओमें बाद खुशे हो जान रिएद इस नोटे दो इस नोटे मैशीन टोल इताउ मेश्यन जैसियन punished I am selling bottigy Rick I amiji मिलिग इस नोटे मेशीन आ मेशीन डूल डिलिंग इस not a machine. इस में चार करणिशन सरफ यगा अब non portable है क्या आप लेद मेशिन को सीर पे ले के घूमते हो नहीं क्या आप LE lastly मेशिन को सीर पे ले के घूमते हो नहीं इसका मतलब वो non portable है power operatorちは यह मैशिन का आप हाथ से घूमाते हो नहीं इसका जा म olan पावर ऑपर होता हैं पार से चलता है लेदSteven दुल का मतलब होता है कि यह Ho ट्रिलिध इस बेसिन टूल मिलिंग मphones टूल तो जिदना भी एट Felix सिन टूल मीलिंग मेशन टूल दिदम इस मेशन टूल ठीक है राजन खूस रहो अप इनोरह थे यह बात हो रहा है कि पर चूरल एल इस तमीरे मेशंट号 इस मॉर्च मिophile ओट मेशन टूल not missing tool portable drilling machine आप आपने आपका घर में भे आता ऐसे ब्रुर करके दिवार में drill करता रहता है एसे देखा होगा ना that is not machine tool कियों भाई Igway, कियों भाई? that is portable that is portable, तो portable drilling machine is not missing tool, कियों portable हो गया ना तो उससे क्या हो गया, portable हो गया, तो क्या हो गया आपका जो बात हुआ था जो condition दिया गया था कि that should be non-portable और आपका क्या हो गया portable तो इसके चक्कर में होगा जो इसे portable हो गया that is not a machine tool तो दिमाय में घुष से portable drilling machine is not a machine tool, portable grinding machine is also not a machine tool, portable grinding machine is also not a machine tool, if this is portable that is not a machine tool जहां भी आप बात आ गया कि portable इसका मतलब और machine tool नहीं है portable drilling machine अगर आपने देखना चाहते हो और भी मैं दिखा सकता हूं यस आपको portable drilling machine देखना है तो यह portable, portable drilling machine आप देखिए ऐसे होता है portable drilling machine तो ऐसे करके क्या होता है कि आप हाथ से लेके कहीं भी जा सकतो हो तो इसका चार condition का machine tool होने का एक condition satisfy नहीं हुआ उसके चक्कर में यह machine tool नहीं है तो यह क्या है ना This is not a machine tool अगर्म नहीं भी हाथ से उठा के कहीं पर आप लेके जा सकता हो एसे रास्ते के सैट में देखते होंगे चिंगरी बंता रहता है यह जो चीज है इस नॉट मेंसिन टूल क्यों ना मेंसिन टूल नहीं यह आपका जो है इसलिए नहीं होता है अपको दिखाता हूं कहां पर आपका ऐसा करनिशन आएगा जहाँ पर मैंजी भी पर हो जाएगा ढहल मैंसिन ओल हो जाएगा किकि ऑफ जाके यहां बनी मेशिन तोर ईनीval हो रहा है आपका इए मेसीन नोट नोट पोटेबल आगर एपोटेबल नहीं है इसका मतलब भी दूनिया में मेशिन टूल होने के लिए यह क्या होना बैटारी ऑपारेटेड पेंसिल सर्णर दिखता कैसा है तो यह मेंसिन टूल क्यों नहीं क्या होता है कभी नॉन पूर्टेबल होता है जैसे अब के सामने देख रहा है अगर हाथ में लेके जाते हो तो यह और इधर वाला जो है पर नॉन पूर्टेबल है है तो यह पूर्टेबल भी हो सकता है और पूर्टेबल भी हो सकता है लेकिन एक चीद तो कुर्ष हो सकता है कि इसमें काट्टिंग डूल है और उपिरेट से चल यह होता है इसके चक्कर में पेंसिल साटनर को पावार उपरेटड भी होगा तब भी उसको में पहुत्यूल नहीं बुला जाता है जो पावार उपरेटड होता है उसको भी मेसिंटूल नहीं बुला जाता है। नेक्स जो हमारा सबसे खतरना कहानी है और्थोगुनाल मेसिनिक। इसको लेके इतना ज़्यादा डाउट है। क्या बताओं कितना ज़्यादा डाउट है। पुछ यह स्टूडेंट में कोई डाउट नहीं है। teacher के कुछ दो-चार teacher ही है से जिसको जो ए दुनिया में गंदेगी फला रहा है ए लोग क्या कर रहा है खुद से जिन्दगी में पड़ेगा ही नहीं कहीं से एक किताब पड़ा कि भाई कैसे होता है और्थोगोनल मेशिनिंग ना actually तो आगर आपको बोला जाए कि और्थोगोनल मेशिनिंग एन और्थोगोनल टानिंग दो अलग चीज़े फेले धन रखे आब और्थोगोनल काटिंग अगर बोलोगे और्थोगोनल काटिंग ठीक है यह हमारा है और्थोगोनल काटिंग लोगो इसका मेरे पास और अच्छा वीडियो है या तो जैसे ही देखोगे दिस इस ओर्थोगोनाल काटिंग आपके सामने देख रहा है दिस इस ओर्थोगोनाल काटिंग दिस इस ओर्थोगोनाल काटिंग तनमाए जो मैं पढ़ा रहा हूँ ओ पढ़ो कोन क्या बोल रहा है दुनिया में ओ मत सुचो आप यहां पर आपको लिखने का भी ज़रो नहीं है तो यह क्या है कि यह क्या है कि आपका क्या होता है कि दीस इस और्थोगोनल कटिंग तो और्थोगोनल कटिंग जो है इस धर्ती में पूरा धर्ती में जहां भी आप चलो गोगल में सार्च कर लो और तो अलग चीज़े और एक है और एक है और दोनों अलग चीज़े और ऑर एक है और दिखा रहा हूं कि कैसे दिखता है और एक चीज़ है और तो इस इस ओर तो अलग चीज़े इसलिए दोनों को मिक्स करके खिचडी ना बनाले student नहीं बनाता है teacher लोग बनाता है दो teacher है देस में एक नहीं, दो पीस है ऐसे दो पीस है, वो जिन्देगी में खुद से सीखने का कोशिज नहीं कर रहा है उल्टा सिदा student को समझ रहा है इसलिए student doubt में फंस जाता है नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है वो दो टीचर को छोड़ दो दुनिया से हटा दो तो फिर बाकी सब लोग ठीक है आप गूगल में सार्च करो आपको सब और्थोगोनल काटिंग और्थोगोनल मिलेगा जैसे मैं दिखा रहा हूँ अगर आपने दो टीचर है दिस में उस दोनों को हटा दो तो उसके बाद जाके यह लोचा खतम हो जाता है ठीक है इसके चक्कर में यह जो चीज है कि आपको और्थोगोनल काटिंग का जैसी बात किया जैसी और्थोगोनल काटिंग का बात किया ऐसे तो आपका हो जाएगा औ इसमें क्या होता है कुछ एंगेल सोता है ठीक है सिद्धरत किसी का मेरा जो रूल है कि मेरा चैट बॉक्स में कोई भी किसी टीचर का नाम मत लिखो ठीक है सिद्धरत किसी भी टीचर का नाम मत लिखो क्योंकि हम यहां पर पढ़ाने हैं हम यहां पर जगड़ने नहीं आए मेरा इसलिए मुझे बोलना पड़ा क्योंकि इसमें डाउट पैदा स्टूडेंट का ना हो मुझे कोई टीचर से मतलब नहीं है मुझे स्टूडेंट से मतलब है तो करके दिखाता है जैसे मैंने गोगल खोल रहा हूं उसमें जाके लिए और्थोगोनल आप आप कुझा कुझा तो जैसे आपने और्थवनल काटिंग करके ऐसे इमेज लगा दो आपको दिख जाएगा कि मंडल जो पढ़ रहा है आप देखलो पुरा दुनिया से ही चल रहा है पुरा दुनिया से ही चल रहा है जब जैसे देखो कि और्थोनल काटिंग इसमें सारा दुनिया में चल रहा है वो दो टीचर है इसमें इंडिया में तो इंडिया का दो टीचर है वो लोगों ने गलत चीज पढ़के आया है और उसके बाद सारा दुनिया को गलत सिखा रहा है और उसके बाद उन लोगों ला ड़ेटीज या ओर्फनरण करनेख आपको क्या करना है कि इसमें सबसे पहले बोलेगा कि दीज इस दा काटिंग टूल और तोन काटिंग में दीज इस दा काटिंग टूल तो सबसे पहले आ जाएगा दीज इस दा काटिंग टूल ठीक है और आपका जो work piece है इस इसदा work piece जो बन रहा है यह आपका shear plane जहांबे मटल का shear failure हो रहे है ईसे करके चला जारा है द्रीट इस work piece और छिल का ऐसे निकलता जारा है यह आपका पूरा खेल है इसमें क्या होता है कि यह जो cutting tool है यह horizontal में वी velocity लेके जारा है cutting tool horizontal में V velocity देखे जा रहा है इसमें कुछ angle हमें particular चाहिए यह कौन सा cutting है और्थवन cutting इसके चक्कर में यह जो angle पैदा होता है this angle is rake angle और simply orthogonal rake angle आपको Google में भी दिखा दिया ठीक है आपने कल पाइजन का बुग में जाके देख लो दुनिया में जो जहां आपका डिसीश आलफा आलफा इसदा और्थो गॉनल रेख एंगल और इस आंगेलिस गामा इस गामा इस दा क्लियरेंd यस गमा गमा एज दा क्लेरेंस आप यह होता है छिल का ऐसे जारा है यह जारा है व घल का जो जारा है यह cripp जैक क Olे तो हमने Apost a 40 मंत चीव किता में का चीप जया है को सा मनता है बाट ऐसे है किताब इसे क्को बेटा रहा है वैसेट समझ बाता है आप बता रहा था ही है उर्टोंकाूर्टिफिस्टिटिन एक उर्टोंके टेग लो अगर अक्षाड के देख लो लेकिन अगर आप टार्णिंग में चले जाओगे तो अलग हो जाएगा तर्णिंग में चले जाओगे तो तो कैसे हो जाएगा ना turning operation में जब जाते है उसके चक्कर में इसमें change हो जाएगा तो t equal to हो जाएगा f into sin lambda a हो जाएगा turning operation के case में और t equal to f into sin of 90 degree हो जाएगा orthogonal turning में तो थोड़ा सा आप turning and orthogonal turning देख लिया जाए नहीं तो दिक्कत होगा कि turning and orthogonal turning में difference किया है आगर हम बोलेंगे turning anything जैसे हमने बोला turning जैसे हमारा यहां पर देख लेते हैं turning तो इसमें क्या होता है कि इस operation straight turning operation मतलब आपका turning operation ऐसे होते जा रहे है ठीक है यह आपका straight turning operation है this is straight turning operation तो in this case t equal to f sin lambda होगा यह जो केस है इसमें t equal to f sin lambda होगा in this case आपका f sin lambda in this case t equal to but अगर आपने और्थोन टानिंग में चला जाओगे lambda होता है 90 degree यह आपका और्थोन टानिंग है इसमें लैमडा होता है 90 degree इसमें लैमडा होता है 90 degree इस बात को खुन में घोसाना है कि आपका question देखते टी क्या लेना है अनकट चिफ्थिकनेस टी क्या लेना है वह आपका एक तीन condition से होता है अगर question में orthogonal cutting लिखा है तो t equal to depth of cut होगा और्थोन टानिंग लिखा है तो t equal to f हो जाएगा यह लैमडा से लैमडा तो 90 degree हो गया लैमडा 90 degree मतलब साइन लैमडा ना स्टानिंग लैमडा और इसके चक्कर में फ हो जाएगा अगर only turn लिखा टीकल to fsin लैमडा होगा आप स्वाले आया कैसे how this is coming into picture यह जो टी कोल टीकल है नमडा टानिंग में कैसे आया ओ थोड़ा ध्यान रगना जोरूर है कि ओ कैसे आयसे बोलेंगे टार्निंग तो आपको ऐसे करके चीज़ ड्रॉ करना होगा डीस इस दा वर्क्रीशばेंच ग 20 वाउर्क्री Clear तो डीश दा वार्क्रीश यह हमारा फुले ओव्या आयो मैं अहाँ है आ हमारा एक ट्रांसम्वोम होता जारहे है और क्या ट्रांसम होता है है आह में इहां ऑलता है का ट्रांजीशं सर्फेस उन्षान ट्रांज opener उनसा सर्फेस ट्रांजीशन सर्फेस तो यहां पर क्या होता है टी इस दा ट्रांजीशन सर्फेस यहां पर है ट्रांजीशन सर्फेस इसमें ट्रांजीशन सर्फेस में यह आपका आता है ट्रांजीशन सर्फेस यहां पर दिख रहा है दिस ट्रांजीशन सर्फेस आब यहां स इहां तक डामेटर धीरे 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 घटता जा रहें कि यहां से कुरे थीज करके डायlair धीरे घटता जा रहें तो लिएतल मेटर देखो से देखोगे कि ऐसे करके बनता है that is the cutting tool कि आप दीस एंगेल इस सीएस यह जो आपका एंगेल है दीस एंगेल अर्फो-गोनल-वी मोलं सर ऐसा क्यूं नाम ए कि ऐसा प्लेन आएगा ऐसा प्लेन आएगा टरनिंग तूल में जहां पर 3 d force वील बिकाम ठी कि 3d force एकच्छल्य अब टार्ं इंग और अपरस realistic कि ए ऊथमेंत है ऐसे tri d А फोर्स कि पॉर्स इस इसता है ऊसमें तरह से थीन अ कि ठ्रीडी फोर्स इसस इस तरह से तरह से पीचिंग, श्क्रोच इंत 10- eman Rangers में अब क्या है कि आगर आपका ऐसे फ्री फोर्स सहन दीडी पोर्स इस इसको काला को चेंज करके थोड़ा और कुछ कर दिया जाए जिससे दिखाए दे अब आप ध्यान से देखिए आप ध्यान से देखिए कि ए तीन फोर्स को हम दो कर सकता है क्या कर सकता है यह उप्याद मनाता है तो इसके चकर में एक थ्रीडी था अब 2D बन गया पेटा एक कौन सा प्लेन में बना 3D से 2D बना कौन सा प्लेन में जाके बना ना और्थोगोनल प्लेन में बना तब जाके ए जो मैंने प्लेन ड्रॉ किया इस प्लेन एही प्लेन में जाके एक 3D चीज 2D बन जाता है अब 2D बनने के कारान इसका नाम होता है और्थोगोनाल प्लेन यूँकि और्थोगोनाल काटिंग में अल्ली 2D फोर्स आएगा 3D फोर्स नहीं आएगा तो इसमें आपने 3D को जुगार लागे 2D बना दिया यहां से यह जो डिस्टन साथ है अगर यह CS है तो यह जो एंगल होगा इस इस आलसो CS बोला हम बाइडिफोल्ट होए है तो यह कितना है ना दीस एंगल विल बी 90 माइनस CS आप देखिए यह 90 degree हो गया ऐसे थोड़ा से मैं बड़ा करता हूं सो देखने में आपको आसान रहेगा यह जो एफ है उसका इन्टू साइन लेमडा देखिए यह यही नहीं, जब हमने convert किया, तो क्या होता है, यह जो f है, उसका unit millimeter हो जाता है, आगर आप turning का बात करोगे, तो turning में f का unit क्या होता है? turning में f का unit क्या होता है, millimeter per revolution, और orthogonal cutting में f क्या unit होता है, यह जाके हो जाएगा millimeter, ऐसा क्यूं, ऐसे change कहां से हो जा रहा है, जब आपने इसको equivalent orthogonal cutting में ले गया, तो आपका ऐसे change कैसे हो जा रहा है, इसका कारान है, this will represent a distance, now f is representing a distance, now f is representing a distance, इसके चक्कर में a जो distance है, a हो जाएगा f millimeter, now f is representing a distance, इसलिए यह हो गया, this is f in millimeter, इसके चक्कर में f हो गया millimeter, और f जो है, f is representing a distance, this is become in millimeter, I think अभी आपका clear हुआ खोबड़ा में बात घुसा, कि जब आजाए, आजाए and everyone, सर्थोड़ा सा feed का unit के बारे में बता दीजे, कि feed कहा millimeter per minute, और कहा millimeter per revolution, करते एक, करते एक, जो main concept है, यहाँ पर धन रखे, everyone, करते एं everyone, main concept क्या है, कि आपका feed millimeter per revolution होता है, turning में, आप जब उसको और्थोगनान में आपने convert किया, और और अर्थोगनान तो है नहीं, देखो, हर चीजी का हम equivalent बनाया, किस चीजी का, ना यह turning basically 3D है, turning basically 3D है, आप जबरदस्ती 2D बना रहो, उसका नाम होता है equivalent 2D, turning क्या है, 3D dimensional, आपने क्या बनाया उसको, 2D dimensional, कैसे बनाया, ना आपने equivalent बनाया, आपने क्या बनाया, equivalent, और आप ऐसे किसी भी चीजी का equivalent बनाते हो, जैसे साधी नहीं हो रहा है, गल्फ ने बना लो, आप equivalent तो मिल जागी, सेम चीज़ियां पर है, कि आपका turning basically, turning basically 3D है, तो 2D कैसे बनाया, बनाया नहीं, उसको equivalent जुगाल लगाया, उसके चक्कर में turning, girlfriend और बीवी में difference है, तो इसके चक्कर में turning और अर्थन काटिंग में जापने convert किया, वो जो equivalent बनाया, difference है, और कि उसका difference सबसे खतना कौन कहां पर आ रहा है, वो आ रहा है कि turning, जब 3D में आप बात करते हो, तब जाके F का unit millimeter पर revolution है, और जब आपने उसको और्थन में convert किया, वो ही millimeter बन गया, ना कैसे millimeter बन गया, उसका अगर geometry से देखोगे, तब देखेगा, इस distance is F millimeter, और हम जो T divided by F किया, आपका T divided by F किया, T का unit millimeter, F का unit millimeter, इसके चकर में T divided by F sin lambda होता है, उसका F का unit millimeter होता है, अब इस unit also changed, क्योंकि आपने turning को equivalent orthogonal बनवाया, 3D को जबरदस्ती 2D बनवाया, इसके चकर में एलोचा पैदा हुआ, तो आगर आप बोलेंगे, सर, A जो आपका T equal to depth of cut होता है, काभ होता है, ना ortho cutting में होता है, आप आपने ortho cutting है, नहीं turning, उसको जबरदस्ती ortho cutting बना रहो, तो at the time आपको equivalent उसकरना पड़ेगा, तब जाके T equal to F into sin lambda होगा, बाट इस F का unit millimeter होगा, अगर आप बोलेंगे, सर और्थो गोना टानी होगया, तो turning का येख वराइटी है, तो turning का येख बबाइटी है, उसमें तीन फोर्स का एक फोर्स जीरो घाता है, F5 force उसमें 0 होता है 3 force का 1 force 0 हो जाता है अगर 3 force था F5 force 0 हो गया तो बंचा क्या Fx and Fz तो 2D हो गया ना बाई डिफ़ल वो बाई डिफ़ल 2D हो गया ना तो उसके चक्कर में उसका नहीं हो जाता Orthogonal turning मतलब वो turning है फिर भी 2D है तो टर्निंग है फिर भी 2D है क्योंकि 1 force 0 है 1 force is 0 1 force will become 0 At that time आपका T equal to F into sin 90D हो जाएगा तो यह आपका पूरा खेल है इससाब से सोच विचार करे तो आपको जिन्दिगे में कोई दिक्कत नहीं होगा I am sure आजीत कुमार सार गुड़ मनीं सार Can we access this whole session लेटरल सो yes whole session लेटरल सो yes Can we access whole session लेटरल सो yes आपका सारा session हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है करती कें everyone चलो मैंने अभी देख लिया आपका message now we are going to next strata कि हमारा orthogonal cutting का जैसे बात चीत हो जाएगा तो उसके बाद हम थोड़ा सा आगे बढ़े orthogonal cutting का जैसे बात हो गया थोड़ा सा आगे बढ़े आगे बढ़के सुच विचर करें तो इसके जो कहानी था हमने इस तो बता दिया इसमें क्या होता है कि जैसे orthogonal cutting होता है इसका हमेसा पीछे के तरफ एक वीड़ हमें मानना पड़ता है भाई हमने जो डागराम ट्रॉ किया उसमें उसके पीछे एक चोड़ाई है तो इसलिए ये डागराम आपको कभी भी बनाना नहीं होता है बट ये डागराम आपको क्या करना होता है इसको इमाजीन करना होता है कि हमेज़ हमने T मान रहा है उसके पीशे चोड़ाई भी है यह हमने A B मान रहा है उसके पीशे चोड़ाई भी है यह हमने T C मान रहा है उसके पीशे चोड़ाई भी है और जो B हो चेंज भी नहीं होगा और्थोगोनल काटिंग में जो वीड जो होता है यह चेंज मी नहीं हो सबस्क्राइब ट्र obey होगा किया जैक जांगिता है इसके चेक्क अगैल कैसे था आपका रेक किस तरह से देखो देखो कैसे है गहामारा ऐसे अगर और कटिंग्र निकलते निकलते जा रहे इसके चक्र में जब चाहिए और यापका रिख फ़ेस है और यह का रिख फॉरेंस पलेंस प्लेन है इसका ब्लला आंगल और 11 trust के सब्सारफिस एंगें के साथ रेक सर्फेस जितना एंगल पैदा करता है रेफारेंस के साथ so angle of inclination of rake surface from reference plane angle of inclination of rake surface from reference plane that is normal to horizontal machine surface that is normal to horizontal machine surface the angle of inclination of rake surface from reference प्लेन डेट इस नॉर्माल टू होराइजूंटल मेसीन सर्फेस जो है वह आपको होता है रिफरेंस प्लेन रेक अंगेल आप बात हो रहा है कि सर करता क्या है इसमें अगर ढंक से देखो छिलका इसी के ऊपर रगड रगड के जाता है तो छिलका कुन सा डारेक्शन में जाए क्योंकि आगर आपका रेक एंगल काम और रेक एंगल ज्यादा है इस दुनों में डीफरेंस के है न तूल को देखिए एक कितना तूल होगा और ये कितना डाल कर देखिए का इदार का इधार वाला जितर से कटता है उदर प्रोसार्प है उल्टा तरभी तो है में इस तरह में काटता नहीए ल मुटतना नहले जितना टूल डलो फटना रेक एंगल चाहटा होगा उतना टूल सहार होगा अगर सार पार है फोर्स कम लाएगा वहां बेलकुल से बोलो अगर सारपा टूल से काटोगे फोर्स कम लाएगा अगर डाल टूल से काटोगे फोर्स जादा लाएगा तो इसके चक्र में जितना रेक एंगल काम होता है उतना काटिंग फोर्स बाढ़ता रहता है और यह तना रेक एंग इसमें जो हीट पैदा होता है उसको कम हो इसको तो कम होगा लेकिन हीट ट्रंसपर अच्छा से नहीं हों पाएगा इसलिए इसको बहुत ज़्यादा बढ़ाना allowed नहीं है ठीक है इसके चेक करें होता है power consumption कम करेगा force कम करेगा लेकिन बहुत ज़्यादा बढ़ाना allowed नहीं है फिर उते इंप्रूब surface finish क्यों ना जितना रेकेंगल बढ़ाते जागे उतना सारपार चीज से कटोगी तो surface finish अच् कट रहा हूं अगर हमने सारपार चीज से कटेंगे ऐसे करें सारपार चीज से कटेंगे तो आप देखो कितना स्मूथ surface मिला मजा जाएगा देखके मैंने इसका उल्टा तरफ से कट रहा हूं उल्टा तरफ से कट रहा हूं उल्टा तरफ से कटा काटा तो से ही क्योंकि surface का क्या तेल निकला कितना घटिया सर्फेस मिला क्यों मिला यह आपने उल्टा तरफ से कटा जिसर से फोर्स जदा लगा और सर्फेस में अगर फोर्स जदा लगाओगे तो सर्फेस को जदा बिगड़ेगा सिंपल से अब है फोर्स जदा लगेगा तो सर्फेस को जदा सुमन एवरिवन फटाबट फटाबट एंसर बताओ जैसी बोलागा हुई इच वान अब दा फॉलोइंग स्टेडमेंट इस नौट कारेक्ट विद रेफरेंस तु दा परपास एफेक्ट ऑफ दा रेक एंगल ऑफ दा काटिंग टोल इसमें कौन सा रेक एंगल का काम नहीं है मैंने आपको पांच काम बताया वो पांच काम रटने के बाद एक काम होगा जो गलत है तो इसके चक्कर में इसका एंसर मिलेगा तो गाइट दा चीप रोट आरसन वाला ये रेक एंगल का काम है बेटा एक नमबर एक एंगल का काम है यह तो रिडिउस दा फ्रिक्शन इस सर्फिस का काम है और प्सका और एक एंगल गा नहीं है तो इस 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 नॉट दा इस इस नॉट दा फंड्र इसके चक्कर में यहां पर एंसर हो जाएगा बी-टु एड कीनेस बेस्देट बढ़ता जाए तो सार्पमेस बढ़ेगा तो प्रूबाइड वेटथरमाल एफ तो आपका रेक एंगल अगर काम होता तो उसके चक्कर में लीप एंगल जादा होता हीट ट्रांसफर के लिए एरिया ज्यादा मिलता तो वीच टूल इस बेटर थर्माली एफिसेंट प्लास रेक एंगल काम होगा तो बेटर थर्माली एफिसेंट तो कौन सा टूल बेटर थर्माली एफिसेंट अब एफिसेंट सी मदलब आउटपूर्ड वा इंपूर्ड नहीं है यहां पर efficiency का मतलब output by input नहीं है तो कौन सा पूठ है क्या है फिर यहां पर मतलब होता है कि जो metal cutting में heat पैदा होगा उसको कौन आसान से carry कर ले जाएगा जो आसान से carry कर ले जाएगा वो उतना अच्छा tool है जो जितना आसान से carry कर ले जाएगा वो अतना अच्छा tool है तो answer क्य आसलिए प्रीक्ट यसार विजाए उस थे ले इस ब्रीए जिए वहां तो इस धरे कम है यह जोस्य वहां पर क्राशों है इल्हें है कि आसलिएट ऑिर गाटर्कर वान असलिए व्त्यदी जोफ पर ऊपना यह एशल रूप्ट Українаं से पने ब्ase drift बी एस्त् políticas थेदा बीएऻ the heat transfer there is more area involved but if this heat transfer area is very less then then this is not a good tool in metal cutting it's hundred percent possible the huge amount of heat production will take huge amount and you have to carry that heat so if area involved is more so this heat transfer will be easy that means thermally efficient that means this is thermally efficient tool okay so in this case efficiency is not like this now please tell me the difference between rake angle and orthogonal rake angle prateek whatever we have studied here in this case whatever we have studied this is orthogonal cutting so if it is orthogonal cutting then it is orthogonal rake angle so by default in our syllabus or thermal cutting is there that means if i say orthogonal rake angle or rack angle they are same prateek if i say orthogonal rake angle or rake angle they are same because rake angle means it is by default orthogonal but if i say back rake angle if i say side rake angle then it is different then it is different so rake angle and orthodon rake angle that means it is related to orthodon cutting that's why i have explained previous in previous slide that in this uh in india there are two teachers they are creating confusion to the student fraternity and that's why you cannot solve the question using their concept you cannot solve the question okay that's why what i am saying what i am saying that rake angle means orthogonal cutting means orthodon rake angle and if back rack side rack is written in any question if back rack side rack return that means that is related to related to this so if turning operation involved this is not orthogonal because there is 3d force involved in turning operation 3d force involved and in this orthogonal plane we make them 2d it's like that we are making girlfriend because marriage is not taking place saadi nahi hua abh nahi girlfriend bana liya lekin girlfriend or bb same nahi hai iske chakkar mein in this case turning is 3d but we are making them 2d by some different jugad some different jugad so 3d we are making them 2d in the orthogonal plane so in this plane if we check the rake angle then it will be orthogonal rake angle so in turning you can say back rake angle side rake angle and in turning if we go in this plane then it will be orthogonal plane and if we cut this tool in this plane then some rake angle will come that is known as orthogonal angle but this is actually orthogonal angle means rake angle and that is equivalent to orthogonal cutting so what cutting this equivalent to orthogonal cutting so this is this is orthogonal cutting that's why i have shown you that if you see in this google also then you can see that everything in orthogonal cutting that everything in orthogonal cutting in my my pahle hi dkha chukau hume this is my bar bar dkha nha kya joh pahle hi ma nha dkha chukau question नहीं solve होगा, फिर उससे question नहीं solve होगा, that is the main problem, question नहीं solve होगा, कोई भी question solve नहीं कर पाओगे, इसके चक्कर में मंदल का जुगाड लागेगा, कि जैसे ही जाओगे, कि question में लिखा और्थोणल काटिंग, वोला हाँ, तो t equal to depth of cut, question में लिखा और्थोणल काटिंग, तो t equal to questionソl, आपके लिए यह जो है, बन गया, rám band, मतलब आप इस band से हर question, हर शीकार कर सकते हो, हर सीकार, सीकार मतलब क्या होता है, मतलब, आपके ऐसे रám band दे दिया, जिससे आप धरती में हर question solve कर सकता हो, इसलिए question solve करना होगा, तो correct चीछ सिखना होगा, तो मंदल से पढ़ना हो significantly reduced by आप बोल है cutting power कम करना है देखो force से जो जो चीज़ कम होता है answer दो force से जो जो चीज़ कम होता है क्या कम होता है force कम करने से power कम होता है force कम करने से torque कम होता है force कम करने से आपका pressure कम होता है मलब जो जो force कम करने से होता है सारा होगा तो इहाँ पर जैसे question पूछा गया कि power कमकरने है बोला force कमकर दो आप force कैसे कमद फोर्स इंडियोट्य पार ना आपका power क्या होता है what is power what is power force इंडूब अटो पावर आपका जैसे बूलेगा power तो आपका force इंडूब अटो पार होता है तो आपका force जैसे से ब लगाके पावर्र होता है and then इसको फॉर्स को कम करके हमें पावर कम करना है कि आगर आपको बोला जाए कि बताओ कैसे करना है तो फॉर्स कैसे कम हो सकता है रेकेंगर बढ़ाओ इंक्रेजिंग दारेकेंगर टूल अपका फॉर्स कम करे सकता है तो इसका फॉर्स कम करे सकता है एस एब्रिवान सोनु राजु आकास निसांथ प्रतेक जायस एब्रिवेवन इस करेक्ट अफरीन ठीक है आफ रा आ फीरा ओके एंद बी हैपी आलोई है वाह वाह बी हैपी आलोई है बेरी गोड बेरी गोड स्रियंग तो यह आपका कहानी है अब बतेस का अशर क्या होगा एकम करने से प्रशार करने मैं이다 तो इसलिए तीनो टैप का question आता है इसमें rake angle increase करने से force reduce होता है तो torque भी reduce होगा तो power भी reduce होगा तो आपका pressure भी reduce होगा तो इसके checker में जैसे बोला कि cutting torque decrease हो तो plot कर दो इधर में rake angle इधर में torque plot किया तो यह क्या होगा ऐसे करके गराब मिलेगा क्योंकि आपका जो force है, force जैसे रेकीर बढ़ते रहा तो force घटता रहता है अपका यहीभी घटता रहएगा इसलिए cutting torque decreases with rake angle cutting torque decreases with rake angle यह बात यहां पे सही है तो इसके checker में इस मिरम से से यंगल जैसे नियुक्याथ आप को ध्यरंड डतीच यांंग ना उसा इसे करके जो एंगल मनता है इसी क्लियरण सेंगल इह क्या है एक क्या है एक क्या है एंगेल of factors from the finish surface εδώ सरफेस में सब्सक्राइब क्या है clearance angle इसको घटाने बढ़ाने से तूल का sharpness चेंज होगा लेकिन ओ सर्पने समरा कोई काम का नहीं है इसलिए force power इसको effect नहीं कर सकता मतलब आगर आपने इसको बढ़ा दोगे आपका इच्छा हुआ कि मैं इसको बढ़ाऊंगा तो ऐसे बढ़ा दिया मतलब इसको बढ़ाने से क्या होता है इसका टूल का जो leap angel है और अफेक्टेट हुआ लेकिन छिलका का डैरेक्शनों में कोई effect नहीं होता है उसके चक्र में एस aspect हमारा कोई काम का नहीं होता है मतलब clearance angle बढ़ाने से भी उस low result शारपने समरा कोई काम में नहीं आता है क्योंकि छिलका का direction affected नहीं होता है चिप का direction इसमें affected नहीं होता है इसलिए ओ जो चीज है ओ हमें कभी भी काम नहीं करता है इसी भी चीज का note requirement है मेरा whatsapp में message भेज़े दो आपको सब मिल जाएगा अपनी स्चिंद्र है तो टूल हमारा सरपार होता है बिल्कुल आपने सही बोला यह हमारा पहला टूल था इसका आपने rectangle रखा था मानलीजे 15 डिगरी तो आपका leap अंगल इतना था फिर आपने क्या क्या बोला मैंने rectangle को बढ़ा के और बढ़ा दिया rake angle बढ़ा दिया, आपने rake angle बढ़ा दिया, आलफा कर दिया, 45 degree, आप जैसी 45 degree कर दिया, आप क्या हुआ, कि यह जो tool है, यह sarper हो गया, यूँकि आपका जो leap angle है बहुत घड़ गया tool become surfer आप छिलका पहले ऐसे जा रहा था आप छिलका आराम से निकलेगा इसलिए force काम होगा तो this sharpness of the tool will be in use और इसमें आप leap angle बढ़ा दिए आपने clearness अगल बढ़ा के leap angle काम कर रहा हूँ तो तूल सारपर तो हो रहा है लेकिन ओ सारपने सबका कोई काम में नहीं आएगा इसलिए clearance angle बढ़ाने से cutting force cutting power affected नहीं होगा यह हमें ध्यान रखना है लेकिन जो leap angle काम होगा leap angle काम होने से आपका tool का heat transfer efficiency खराफ हो जाएगा क्योंकि leap angle काम होने का मतलब है heat transfer कम होगा इसलिए यहां पर दिया जाता है देखा जाता है कि भाई यह angle को थोड़ा बढ़ा जिससे इस surface को घीस ना दे मतलब इसका main काम क्यों हो जाएगा friction कम करना tool we are कम करना कि इसका flank का इसका flank का तो flank जो surface है उसका friction कम करना उसका tool वियर कम करना इट improve to life it improves to life हाँ टूल आप भी इंप्रूब करेगा इट इंप्रूब टूल आप भी इंप्रूब करेगा ता क्यों करेगा भाई जिसका tool का जिसका tool का घीसा ही काम हो गया तो उसका मतलब तो टूल का life बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ाता है लेकिन बहुत जदा नहीं क्यों आप जैसे बढ़ते हैं कि लीप एंगल कम होगा फिट टूल का टेमपरचा बढ़ना शुरू जाएगा इसलिए एकसेसिव क्लियर सेंगेल उइकेंज दा टूल एड़ इसलिए हमारा होता है मस्ट भी टूफिटीन डेगरी इसका बलो तीन से पच्पा फिप्टीन डिगरी रखना है ठीक है प्लीस हो सकता है तो जैसे तुमने क्या बोला मेरे पास नहीं पूचा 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 क्या है जैनीस जो बंदा वाटसेब में मैसेज भेज़ेगा उसको पूचेगे ना आपका घर में जाके मैं देखाओंगा क्या आपका घर में जाके मैं देखाओंगा क्या आपका घर में जाके मैं देखाओंगा क्या लो रखो भाई मुझे वाटसेब में मैसेज भेजना है तब जाके आपको मिलेगा अगर ऐसा नहीं होता है कि आपका घर में जाके मैं देखाऊंगा तो जिदना भी बंदा है पुरा देश में 60,000 लोगे पास मेरा मेट्रियल है आप जो मेसेज भेजा उसके पास है आप जो मेसेज भेजेगा नहीं उसके पास कहा से पूझेगा और इसमें भी हम दे सकते थे लेगिन इसमें यूट्यूब आलाओ नहीं करता है पोस्ट करना यूट्यूब से पोस्ट करना अलाओ नहीं है इसलिए हमने लिंक इसमें नहीं दे सकते तो आप जाके question ऐसे आता है consider the following statement with respect to the relief angle of the cutting tool relief angle क्या करता है फटा बट question के answer बते इस एफेक्ट दा direction of chip flow प्लस है relief angle कब से direction chip flow करेगा relief angle मतलब ही clearness angle है ओ आपका उस तरह में चिलका रहता ही नहीं है तो relief angle तो इधार है ना यह आपका tool है यह चिलका इधार जा रहा है और इस तरह में relief angle है तो इसके चक्कर में इस relief angle से अपका चिलका का direction effect नहीं होगा यह एस उसकता है इस रीडिउस दा एक्सेशिब फ्रिक्शन या उसी के लिए तो बनाए गया इस उसी के लिए बनाए गभा का काम करेगा इस रिडियूस और क्रेट करेगा क्या आपने क्लेरंड का एक्सेस के लिए क्लियरंस एंगल बढ़ाने से करने के लेकिन को एंट्री करने के लिए किलेंट को घुसाने के लिए हमनें फ्लूट बनाया की सब्लूट बनाया इसम इंट्रील में ड्रिलिलिंटूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्टूर्ट गुसेगा उसके लिए क्लिए नहीं दिया इसलिए ओप्सान गलाद हो जाएगा तो ओनली टू एन्ट्री करेक्ट होगा एंड टू एन्ट्री करेक्ट होगा तो इसका एंसर हो जाएगा बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी-बी यह बाइपरोड़क्ट कूछ आता है तो जो जो हमारा दिल खाह कह बाइपरोड़क्ट आता है ठीक है इसके चक्कर में वाइपरोड़क्ट आएगा नेस्ट आता है ऐसे question इन और्थोगनल काटिंग सियर एंगेल इस दा एंगेल बताओ सियर एंगेल कुन सा होता है यह जो हमारा सियर प्लेन था ऐसे गर का और्थोगनल काटिंग हो रहा था और यह सियर प्लेन था तो सियर प्लेन के साथ काटिंग विलॉसिटी के बीच में जांगल है यह सीयर प्लेन के साथ काटिंग विलॉसिटी बीच में जांगल है सीयर प्लेन काटिंग विलॉसिटी के एंसर कुन साया What is ? what is the answer ? what is the answer ? कुन साये तरमाय कुन साय , आकास ? yes a will be the answer , next question please आप आता है टाइप डीजिनिंग एपका सबसे तोब बिश है है तो आपका काटिंग करना है तो आपका cutting edge का चौड़ाई over piece का चौड़ाई से ज़्यादा होना छी पहला नहीं पहले तो cutting edge and cutting velocity 90 होना छी first condition cutting edge cutting velocity 90 होना छी दूसरा condition होता है कि cutting edge का चौड़ाई over piece का चौड़ाई से ज़्यादा होना छी इससे क्या होगा ना छिलका जो निकलेगा वो काटिंग एज के साथ 90 में निकलेगा छिलका निकलेगा वो काटिंग एज के साथ 90 डी में निकलेगा इसके चक्र में काटिंग एज के साथ 90 डी में निकलेगा तब जाके ऐसे जाएगा ए 90 में निकलना चाहिए तो छिलका इस त में जाएगा तो इसका मतलब उसका दो फोर्स होगा तीसरा फोर्स नहीं आ सकता इसमें टू फोर्स होगा उसमें तीसरा फोर्स नहीं लिए टो धाफिशन के परने ला फोर्स नहीं है लाए आगर ऐसे फोर्स आता तो छिल का ऐसे चला जाता न इस डाएबर यहां पर कोई फोर्स नहीं तो फोर्स किदर है एधर आधार साथ एपसी कटिंग प्रोड़ और छिल का एक reaction force देता होता है thrust force लेकिन यह जो direction वाला force है in this direction there is no force and इसलिए होता है 2D two dimensional आप सवाल है छिलका टेड़ा हो गया तो छिलका टेड़ा खुद से नहीं होगा तुमने टेड़ा किया आगर आपने इधर से force दिया छिलका ऐसे टेड़ा होगा आगर आपने ऐसे force दिया तो छिलका ऐसे टेड़ा होगा तो आप जिधर में force दोगे उस तरह से छिलका टेड़ा होगा तो आप जिधर से force दोगे उस तरह से छिलका टेड़ा होगा तो आप फोर्स जिस तरफ से दोगे उस तरफ से छिलका टेड़ा होगा तो इसलिए धन उसके चेकर में 3D होता है तो इसके लिए क्या कंडिशन आपको बचपन से पढ़ा पढ़ा के पढ़ा के पढ़ा के जा रहा है कि पढ़ा पढ़ा के पढ़ा के जा रहा है काटिंग एज अब दा टूल इस परपेंड निगुला टुदा टाइरेशन अब काटिंग वेलासिटी दा काटिंग एज इससे टूल लाइब भी अच्छा मिल और्थोणल काटिंग में तूल लाइब काम है क्योंकि दिस डिफिकल्ट टूमेशिन और्थोणल काटिंग में जब जाओगे उसमें जब आप और्थोणल काटिंग में जाओगे उसमें आपका टूल लाइब लेस है क्यों ना और्थोणल काटिंग करना मुस्किल है हम क्यों नहीं करता है practically न और्थोन कर्टिंग इसलिए हम प्राक्टिकली नहीं करता है इस इस तुम हम डिफिकल्ट क्यों करें हमारा मेटल करने से मतलब है हमारा मेटल करने से मतलब है ना तो चलो एक वीडियो दिखातों क्लियर हो जाएगा आपका केस जैसे उपला गया तापस क्या बुलना है मेरे सिस्थ एटेम है मामा और अंकल बन गया हूँ और गेट नहीं निकल रहा है मेरे दोस्तों के आदी हो गया और मैं गेट के पीछे ही दोड रहा हूँ कुछ कीजिए प्लीज मज़ा आजाता है ऐसे ऐसे कोस्टन आता है मंदल को सुनने भी मज़ा आता है ऐसे पीस कहां से आया तुमको कीस ने बोला था और पहला बात है कि एक काईन स्टेंड का बात दिखा जाए काईन स्टेंड क्या बोले थे ऐसे से question सुनने से बहुत मज़ा आता है question पूछता है भी है बंदा ठीक है वो बंदा नहीं है कोई agent है पटियस मैं बताता हूँ answer झालो झालो तो देखो Einstein क्या बोला मेरा बात तो छोड़ी दो आप मेरा बात तो छोड़ दो Einstein ने क्या बोला Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results I am not saying this, this is Albert Einstein So Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results तो एक बन्दा चाचा बन गया, ताउ बन गया, तुम दादा जी भी बन जाओगे क्यों? ना अगर आप same thing repeat करते जा रहे हो और different results मांग रहे हो नहीं आता है इसलिए मंडल का theory क्या है? कि पहले आप पड़ो, दूजरा बात को समझो बन्दा ने लिखा है, agent है तो धन से लिग नहीं पाया, कि gate नहीं निकला अगर आपने 6 सल पड़ने के बाद भी नहीं ला पाये, तो तुमको क्या करना चाहिए? तुमको इंजिनरिंग पड़ने का इच्छा ही नहीं है, मा बाब ने जबरतस्ती धाकेल के तुमको इंजिनरिंग में घुसा दिया, आप क्या हुआ? मैं पड़ूंगा ही नहीं, तो रिजल कहां से आएगा? 100 में 30 मार्स, 28 मार्स, 29 मार्स जो नहीं ला पाया, 6 साल पढ़के, तो उसको क्या बोलोगे? तो इसलिए वो एजेंट है, धंक से लीग नहीं पाया, कि मंदल के पास जो है एंसर आ जाएगा, मंदल के पास उसका क्या ओते निकल लेगा? कि भाई तुमने गेड नहीं निकला पोला न, गेड नहीं निकला, गेड नहीं निकला मतलब क्या है? मतलब तुमको 30 मार्स नहीं ला पाये, इसके मतलब क्या हो गया? कि तुमको इस फिल्ड में आ रहा है कि आभी क्या करना चीए? ओला उबिर का गड़ी चलाना चीए, जो बंदा 6 सल से पढ़ता रहा और उसक कोई ऐसा भी बंदा है मेरे पास कि पहला साल में उसका get qualify नहीं हुआ और दूसरा साल में जाके out of 100 का अंदर रंग लिगा गया क्यूं हुआ तो क्या होता है insanity से नहीं चलेगा आप अगर अपना method change करोगे तो आपने आप result आएगा लेकिन आप बोलोगे मैं same चीज करूंगा जो पिछले साल जो करके मेरा failure हुआ था मैं ओहीं चीज दूबारा repeat करूंगा तो दूबारा failure होगा ठीक है यह मैं नहीं बोलना हूँ यह आपका इसलिए हमेशा हम बोलता है कि आप हमेशा सोचे गेट एक्जाम में करना क्या है गेट एक्जाम में जाके question solve करना है तो class में क्या करना चीए question solve इसलिए मंडल क्या करता है पहले concept प्लस application then selection इसलिए हमने जो लागा के रखा है कि पहले आपका concept आना बहुत जुरूरी है ऑर्फ़णल कार्टिंग का concept पहले मैंने पढ़ाया आप जाके हमें जाना पड़ेगा और्फ़णल कार्टिंग का जब concept क्लियर हो गया आप जाके आप question solve करें आगर आपने concept को apply नहीं करेंगे तो जिन्देगी में कोई question solve होगा नहीं और question जब solve नहीं होगा आपको सब्सक्राइन में कुछ लोग दे भी रहा है ठीक है वह जिन्देगी में खुद से तो कुछ नहीं कर पाया फिर उसका नोट चट के दूसरा बंद का क्या हाल होगा इसलिए concept प्लास अप्लिकेशन इकॉल डू सेलेक्शन तो मैंना concept प्लास अप्लिकेशन का बाता है एक्प न्यूर्माल मतलब 90 डियरी और काटिंग व्लसिती काटिंग आजिजन नॉर्माल की व्लसिती इसके चक्कर में तो इसलिए से 90D होना ची तो आपका 90D होना ची मालब ठीक है the cutting forces occurs into directionally yes cutting forces है वो और से नहीं 2D में रहेगा and the cutting age is wider than the depth of cut cutting age होगा that is wider than the depth of cut यह भी होगा ठीक है cutting age wider than the depth of cut yes वह भी होगा इसके सब्सक्राइब होगा तो 3 all 3 are correct तब का 3 हो जाएगा इसका all 3 are correct तो इसके जग करें में 3 का 3 हो जाएगा all 3 करेंट मुलब इसका डी होएगा answer नेस्ट आता है which one of the following statement is correct about an obligating what is obligating sir what is obligating और्थोगनल का कोई भी एक condition वालट कर दो इन्दिंग और्थोगनल का कोई भी एक condition वालट कर दो तो आपका by default oblique है तो हम कोई भी मेटल काटते है कुन सा होता है वो मेटल काटता है तो उसको अबली काटिंग मुलता है कि कोई भी मेटल काटता है तो मतलब क्या हो गया आप आपको कुछ देहने का जूरत नहीं है जैसे आपने लेद मेशिन से मेटल काटिंग कर रहो आपने डिली मेशिन से कर रहो मिली मेशिन से तो लोचा क्या है कि हम प्रो तो जब भंडिंग करने सा आसान होता है और तोन करना बहुत मुश्चील है क्योंकि only one एंगेल होगा only one angle होगा जिससे होता है अब एजन का दूसरा नाम आ गया जीत धरम संधिया उस एजन दूसरा नाम से लोग इन कर लिया पहले गाली सुना मंडल से उसके बाद दूसरा नाम से एजन आ गया दूसरा कोस्टन लेगे भाई तुझे पढ़ना है जिसको पढ़ना है ओ आए जिसको नहीं पढ़ना है ओ जाए तो काटिंग एज काटिंग वेलासिटी 90 डिग्री नहीं होना चाहिए तो पहला जोगा डायरेशन अफ्लो अब दाचीप इस नॉर्माल दूदा काटिंग वेलासिटी यह आपका और्थोन काटिंग का कर्णिशन है तो आपका अबलिका काटिंग एज अब दा टूल इस इनक्लाइन एक्यूट चाहे कोई भी क्यूट हो कैसा भी क्यूट हो 90 डिरी नहीं है एक्यूट मतलब 90 से काम है कि ज़्यादा है मयंक मयंक एक्यूट मतलब 90 से काम है कि ज़्यादा है तापस एक्यूट मतलब 90 से काम है कि ज़्यादा है तो इसमें क्या होगा कि 90 से आजाए कोई भी क्यूट हो तो 90 तो नहीं हुआ न, 90 नहीं हुआ तो by default Oblique दुनिया में आप जैसे भी Metal Cutting को Oblique होगा Orthogonal करने के लिए 3-3 निकल जाता है दुनिया में जैसे भी Metal Cutting कोगे Oblique होगा Orthogonal करने के लिए 3-3 निकल जाता है जैसे किसी भी तरीखा से अगर आप पड़ोगे फेलियोर होगा अगर आपको रेंग लाना है तो बहुत मेहनत करना पड़ता है simple हिसाब है तो orthogonal cutting करना बहुत मुस्किल काम है इसके चकर में मुस्किल घई orthogonal cutting करके 2D होता है तो उसका 2D करने के चकर में हम क्या इतना मेहनत करे तो इसलिए क्या गरता है जैसे dealing हो गया, mailing हो गया किसी में हमने इतना महनत किया नहीं तो उसके चेकर में और्थवन बना भी नहीं और्थवन कीस में बना? और्थवन का किया जा सकता है आपका animation से दिखा रहा था कि और्थवन किया जा सकता है इस पॉसबल दुनिया में कम होना से देश में और ज़्यादा कम हो है इन आवर कंट्रे नाव एडेस दा नमबर आप जॉब इस टू लेस चाहे आप प्राइबेट में जाओ चाहे आप गवर्मेंट में जाओ कहीं भी जाओ आप क्या होता है जहां भी ऐसा होता है only cream talent of the country जो है उसको मिलता है जब तो क्या है कि अभी in this time in this moment आप अगर ऐसे गाली देते रहोगे कि भाई जॉब नहीं है जॉब काम है तो इसके चक्कर में कोई फायदा नहीं होगा यूँकि आप गाली तो देते रहोगे बट आपका employability नहीं बढ़ेगा जब आपने mechanical engineering पढ़ा तो gate exam देने के लिए mechanical engineering छोड़के आपको क्या पढ़ना पढ़ रहा है बताइए मुझे अगर आपने mechanical engineer हो अगर आपने civil engineer हो तो gate देने के लिए आपको civil छोड़के और क्या पढ़ना पढ़ रहा है तो आपको ओही पढ़ना पढ़ रहा है जिसमें आपको command होना चाहिए आप चार साल से engineering में बोलोंगे मैं कूछ नहीं पढ़ूंगा जैसे मुझे दो बंदा सुबा मेसेज किया कि मुझे कुछ भी job दे दो देक है मैंने बोला मेरा एक job है कवा है मेरा काम है करो नहीं करोंगा आप क्या है कि सिर्फ यह चाता है कि मुझे नोकरी दे दो बट उस नोकरी में जाके मैं कूछ नहीं करोंगा तो तुमको कौन नोकरी देगा जो company का जो काम है उसमें mechanical engineer को कहां लेगा जहां पे mechanical का का मैं आप mechanical का मुझे mechanical का aim नहीं आता है एक फॉर्मूला भी नहीं आता है आप तुमको कोन जॉब देगा अगर software में भी जाओगे software में जाने के बाद भी mechanical लेवले को उसी department में दे जाता है जो software बन रहा है mechanical related अब आपको mechanical का कुछ भी नहीं आता है क्या बना दोगे जैसे पारप्रेंट का software बनता है हमने पारप्रेंट में काम कर रहे थे software बनता है तो software बनता है इसका पूरा टीम आया था हमारे पास अब टीम जब आया तो ओ जो टीम है उसमें software ओ लोग software ही बनाता है लेकिन किस के लि में भी जाओगे तब भी आपको mechanical का टेस्ट लिया जाएगा इसलिए software जो बनाया जाता है ओन्हीं की हमेशा software आपको जो software में जो काम दिया जाएगा ओ ऐसी कुछ भी फालतु काम उसमें भी जो mechanical को दिया जाता है तो आप अगर mechanical नहीं जानते हो तो आपको कहीं पे job मिलने का chances नहीं है दिसलिए होता है employability बढ़ाने से अगर आपका gate में अच्छा rank है private company में जाओ आपको interview देना है तो at least मंडल से बता तो पावागे कि और्थन काटिंग कुछ होता है ले इस नॉट ए मेशीन यह तो बता पावागे न अभी तब से आपको लेद तो मेशीन ही लग गेट के लिए पढ़ लो चाहे आप खुद mechanical पढ़ लो एकी बात है ऐसा कोई बात नहीं गेट के लिए हम नया कुछ चीज़ पढ़ रहा है गेट के लिए भी हम mechanical पढ़ रहा है और आपको इसमें क्या होता है कि आप एक competition में आते हो तो उससे आपको बाकी लोगों से comparison हो जाता है और उसके चकर में आपको rank मिल जाता है कि भाई तुम गेड में इतना rank holder हो जैसे जब से मेरा rank गेड में जैसे मेरा rank आ गया था पहली उसके बाद से मैं जहां भी गया कोई भी ए बात नहीं बताया कि भाई तुमको mechanical नहीं आता है जैसे मुझे भी job मिलने में time लग लादेन ए एय्रोप्लेन लेज़ेगे घुषा दिया था वाइलेट सेंटर में है जोगिंट की दो ओजार दो में मैं पसाट ओं में और 2001 का लास्ट में जाके और लादेन ने एक एयरोप्लेन रेखर गुषा दिया आप क्या हुआ गेड़ दिया आप गेड़ दे का अच्छ रहंगा गया जैसे आगया सारा दुनिया के समने प्रूफ हो गया भाई इसको मेकानिकल आता है अब मेकानिकल आता है फिर भी तो जौब नहीं मिला फिर जाके हमें वावा अटेमिक रिशाइस सेंटर में गया ओ लो मेकैनिकल आता है कहां से सो करोगे आप कैसे सो करोगे मुझे मेकानिकल आता है उसकी जरिया है और गेड़ देखे जैसे आपका अच्यर रेंक आजाएगा उसके पाद आप सबको देना चाहिए इसलिए हमने देखनेंगे जद आता फोकस अमनेगेह में करता हैं गेट तो तो देना ची और अगर आपने हैं एक यह दूता है ट्राइक करने बीए इस से नी हो पार है यह आप दूसरा करो ऐसे थोड़ी है की सारा उन्य आकास अकास तनमाय सी वह लो बहुंत है liar जैसे औरलींग ठीक है क्या करना है better चानिंग मतलब जार चांदिम कोन सा है ए अबलिग कीम्मण को Dream है तो फिर क्यों पड़े लग्ठ ख्लाव वह हमारा सिल्वत में अर्थोगोनाल काटिंग का है यह पार्फोगोनाल सबसे इंपोर्टेंट बात है इसका वेलासिटी कितना है अगर आप धैन से देखो इस लोकेशन में जो वेलासिटी होगा और इस लोकेशन में वेलासिटी जादा होगा क्यों होगा ना इहां पर पाई इन्टू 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 होगा दोनों वेलासिटी डिफारेंट है अब स्वाल है कौन सा वेलासिटी को हम इसको टा इसे करते करते बढ़ते 40 हुआ तो कौन सा वेलोसिटी को टर्निंग विलोगे तब एक बोहुत लोचा वला चीज है इसमें एक टूल की सका है वहला टूल है हमारा HSS का हाई स्पीड स्टील का एक टूल कितना वलोसिटी चल सकता है आपने मान लिया टर्निंग कितना वलोसिटी मोह रहा है 10 मीटर में हो रहा है तो अगर इसको वेलोसिटी बोलोगे अगर आपने इसको वेलोसिटी बोलोगे तो यह आपका टूल बोले गहां चलाओ लेकिन यह जो 30 से जादा जहां पर इस लोकेशन का टूल बचेगा क्या कॉंसेट को समझे तार्निंग में आपने बोला मेरा टार्निंग हो रहा है 10 मीटर पर मीन में तूल कितना चल सकता है 30 तो ठीक है बचा आप ory अगर इसको आपका टूल बिंदास चलेगा कोई दिक्कत नहीं है इसके जखकर में कीस को बोलना चीए वेलासिटी ना पाई डी एन होना चीए बट ओकों सा डायमेटर ओ ओ आउटर डायमेटर यह इतना जदा डाउट है इसमें पुरा देश में स्टुएंट का डाउट है कि इसका क्यों होना चीए जैसे आपका यह बोला है कि पाई डी आवरेज इन टू एन है गलत एवारेज वेलासिटी नहीं है अगर कहीं साब पढ़के आए हो आप उसको पहले दिमाक से डिलिट करो तो जब भी बोला जाएगा टार्निंग का वेलासिटी कितना है तो टार्निंग का वेलासिटी हमेशा मैक्सिमाम वेलासिटी होगा टार्निंग का वेलासिटी होगा सारे चीज़ हमें कौन सा वेलोसिटी बताना है and that is maximum velocity क्यों बताना है उसके हिसाब से हम टूल सिलेट करता है उस वेलोसिटी के बेसिस में हम टूल सिलेट करता है कि कौन सा टूल हमारा काम करेगा जैसे आपका बोला हम जब 40 में नहीं चलाना है 30 मैं नहीं करोंगा मुला फिर टूल चेंज करो एच से सबका होगा नहीं कारबाड लेका और नहीं तो सिरम ही लेका तब हो सकता है तूल सिलेक्सान आपका उस वेलोसिटी के बेसिस में होता है उसके चक्कर में प्रैक्टिकली सोचिए कि आपका वेलोसिटी म इसमें डी वान होता है, इसमें डी हमेसा डी ओन होता है, तो आगर बना जाए टार्निंग का है उसमें यूनिट के सबस होता है कि जैसी आपने बोला पाई डी एन तो बाई सिक्सटी तो सब्सक्राइब है मीटर में और एन है आर्पी में अगर ऐसा होगा तो 60 से दिवाइड किया तो मीटर पर सेकड में अंसर आगा अगर आपका डी का यूनिट मीट्र है और आपका आर्पि में है तो इसके चक्कर में इसके कॉल्बяг कर दिया दिखो लोचा दिखो इसको मीलिमितर कर दिया इधर में मीट्र अप मंग रहे हो in that case आपका युद लुंस नाद को मिलीं regulatory में पूट किस्टार्वा अ मीटर हो गया तो इसके चेक्कर में पाइडिन कभी कभी ऐसे लिखा रहेगा यह जाएगा मीटर पर सेकेंड आब इस डी को पूट करो किस में मिलीमीटर इस मिलीमीटर को मीटर करने के चक्कर में हाजार से डिवाइड करना पड़ा और जो एन है यह आर पीएम है तो आर पीएम को मीटर को मीनिट को सेकेंड करने के लिए साट से और डिवाइड करना पड़ा तब जाके सकेंसर हैगा मीटर पर सेकेंड में इसलिए यह चार फॉर्मूला मैंने बता रखा हूं य चार फॉर्मूला यूज करना पड़ता है गेट P.I. के लिए क्या एक्स्ट्रा पढ़ना पढ़ेगा गुरुजी प्लीज बता दो जो मैंने पढ़ाता हूँ उसी में P.I. भी कबार हो रहा है ठीक है 90% इसमें P.I. कबार हो जाएगा उसके बाद जो एक्स्ट्रा टॉपिक है जितना टॉपिक इसमें पढ़ाया गया उसके बाद जो एक्स्ट्रा टॉपिक है वो आपको पढ़ना है फ्रम आदार बोक्स लेकिन 90% सिलेबास हम यहां पर कभार कर रहा है ठीक है 90% पैनिंद है कबार कर रहा और उसके बाद में पड़ हैं में पड़ा रहे थे कि यह पड़ना है तो सब सारे क्यों से ज्याद इसमें कबार हो जाएगा आप होता है F into N जो है वो होता है millimeter per minute और F होता है millimeter per revolution What is this F? इसको समझने के लिए आपको यहां पे जाना पड़ेगा कि क्या है feed Actually यह जो चीज आप देख रहे हो इसका नाम होता है इसका नाम होता है carriage इस carriage की नीचे lead screw नहीं तो lead rod रहता है जो एक carriage को move कराता है in this direction अब अगर ढंग से इसमें देखना चाते हो कि आइदा तो lead rod होगा नहीं तो lead screw होगा जो इसको move कराता है in this direction this is the carriage आप एक carriage क्या करता है carriage के उपर आपने बैठा रखा है टूल carriage के उपर आपने बैठा के रखा है टूल ठीक है तो आपका जो सोच बीचार करना है इसमें यह इस बंदा का क्या हुआ भाई उसको थोड़ा सा दोचार थपड़ मरो जाके इसको थपड़ के भीना सोचे के कुछ लोग होता है किसी का इजज़त होता है इस बंदा मिला जीत करके उसका इज़त ही नहीं है उसका बेज़त भी नहीं होगा आप किसी भी हालत में नहीं कर सकते इसलिए जो है इधर में focus in this तो आप देखे कि आपका जो carriage है A move करेगा जो हमारा carriage है A move करेगा किस के उपर O is के उपर तो A जो move करेगा A millimeter per revolution What is the meaning of this concept जब तक work piece एक rotation करेगा जब तक work piece एक rotation करेगा जब तक work piece एक rotation करेगा तब तक आपका tool A millimeter आगे बढ़ेगा इस carriage में अब work piece N RPM में चल रहा है N RPM में चल रहा है N RPM में अगर चल गया work piece अगर N RPM में चल गया if work piece ही N RPM में चल गया तो क्या होगा N RPM में अगर work piece चल गया if मतलब एक मिनिट में N rotation करेगा तो एक value मान दिया जाए कि if होता आपका 0.2 millimeter per revolution मतलब आपका एक rotation में tool 0.2 millimeter जा रहा है आप N बोल रहा हो 100 RPM यह 100 RPM जब बोल रहा हो तो उसके इसाब से 100 rotation per minute 100 RPM का मतलब 100 rotation per minute तो यह 100 rotation per minute होगा वो आपका 100 RPM हो जा रहा है तो जो है 100 rotation per minute हो जाएगा मतलब एक मिनिट में 100 rotation तो एक rotation में 0.2 तो 100 rotation में 0.2 into 100 होगा एक rotation में 0.2 तो 100 तो 100 तो 100 into 0.2 तो इसके चक्कर में क्या होगा 100 into 0.2 हो जाएगा इतना millimeter per minute हो जाएगा इतना millimeter per minute क्यों भाई एक minute के अंदर जितना जाता है ओई तो होता है millimeter per minute velocity what is velocity unit time में जितना जाएगा मैंना एक minute में कितना गया 100 into 0.2 तो इसके चक्कर में आमने क्या किया इसका f into n किया इसलिए देखो कि जब भी बुला जाएगा आपका फीड इस फीड का दो यूनिट आपको ध्यान डगना है दो फर्मूला भी ध्यान डगना है कि f होगा तो millimeter per revolution होगा f होगा तो millimeter per revolution होगा and f into n होगा तो millimeter per minute होगा f into n होगा तो millimeter per minute होगा and depth of काठ जाएगा d1-d2 divided by 2 जो depth of काठ हो जाएगा उसको d1-d2 divided by 2 clear होगा भी से तो यह आपका वैस है जो है आपका d1-d2 divided by 2 तो इसके चेक्कर में आपका जो d1-d2 divided by 2 हो जाएगा क्लियार होगा भी से आप जाके बात हो रहा है consider the tool is using that this 30-minute diameter steel shaft and using spindle speed thousand revolution per minute and cutting speed of the above turning operation इस एसा नहीं कि question आ चुका है भर-भर के कोश्चन आता रहता है तब जोगे लोगे velocity कितना है पाई डी एन वह आसे क्यों कि क्यों नहीं किया हमें दिख गया meter per minute meter per minute तो rpm तो होगा है नहीं इसका meter per minute देखके हमने क्या pi dn अब जाके हो जाएगा pi into d हो जाएगा 0.030 क्यों हो भाई 30 mm है तो 0.030 meter है into rpm कितना है 1000 rpm इतना हो जाएगा meter per minute अब लोचा यह है कि आप इसका unit meter में जब पूट करोगे तभी आपका meter per minute हैगा लेकिन आपने बोला नहीं सर मैंने ऐसे करूँगा मैं तो ऐसे करूँगा कि pi dn by 1000 कर दूँगा velocity को pi dn by 1000 कर दूँगा velocity को pi dn by 1000 कर दूँगा अगर pi dn by 1000 कर दूँगा तो आपका यह जो d है millimeter हो जाएगा तो pi into 30 into n 1000 divided by 1000 हो जाएगा तो यह काट के आपका ए भी meter per minute में आ जाएगा क्योंकि a millimeter में पूट करके आपने 1000 से डिवड़ किया yes this is clear तो चलो आगे बड़े आगे बड़े तो हमारा next जो चीज है कि rake angle के बारे में discussion एक कुछ points है जो आपको याद करना है कि आपका rake angle positive भी हो सकता है negative भी हो सकता है 0 भी हो सकता है यागर positive rake angle है ऐसे करके देखो यह आपका positive rake angle है और आपका negative rake angle है तो ऐसे करके देखो करेंगल पहले पहले पहला को सचनथा उसके सबस्ण सीथा यसी सब्सक्ते में ना पूल गया था आप यह यह कटिंग फॉर्स कम करता है क्टिंग पाइच पॉंट है यह पांच पॉंट है मेंचिन लो सब्मेटिन सेट अप कॉस्ट होना चाहिए एन उसके बाद आता है निगेटिव रेक होना थी इंक्रिस काटिंग इस तुल लाइफ एन इनक्रिस दा काटिंग पॉर्स रिक्वेड हाई काटिंग स्पीड एंड रिक्वेड एंपल अमांट उप पावार उसमें हेवी इंपेग लोड भी आएगा कापर एक कोश्टन है इस सारे पहले पढ़ा चुक है इसलिए हम पर जास्ट एक बार एक्स्प्रेंट कर दिया एक बार इसरे दिया राजन देखो ब्रьतल मेंट्रीयल सर मेंसी इंड बीत्तूल है बिंग जीरॉर और निगेटिव रेक इं कीएंगिल उ Examples brittle materials brittle materials are machined with zero brittle material है यहाँ पर workpiece का बात कर रहा है आगर workpiece brittle है आगर workpiece brittle है if workpiece is brittle तो उसको काटना बहुत मुश्किल होता है hard होता है metal अब काटे तो आपका tool का अगा leap angle दूबला पतला है positive rate cut tool ऐसे दूबला पतला होता है zero rate cut tool फिर भी ठीक ठाक होता है और negative rate cut tool सबसे तकड़ा होता है इसकी चक्कर में positive rate cut tool से काटने गया तो positive rate cut tool से काटने गया और workpiece है बहुत strong क्या काट पाओगे यह जो दूबला पतला टूल के चक्कर में नहीं काट पाएगा तो क्या होना चाहिए जीरो एन निगडिव रेक देना चाहिए क्यों चाहिए ना इसके लिए प्रोबाइड adequate strength to the cutting edge तो इसका एंसर हो जाएगा adequate strength होना चाहिए इसका एंसर हो जाना चाहिए yes everyone see tool तूट जाएगा इसके चक्कर में इंपक लोड़ भी आएगा ओभी धन रगना है इंपक लोड़ के साथ में है इसका hardness जादा है उसके चक्कर में यह जो दूबला पतला टूल हो नहीं कट सकता तो brittle material को काटने के लिए आप जैसे बोला जीरो रेक एक कभी भी देना नहीं होता है जिरो लेक खुदी बना होता है इसके लिए हम जब इसमें form टूल मनलब particular shape का टूल बराता है उसमें हम use करता है जिरो रेक इंक्रीज करता है tool strength digging of the cutting tool and brass को turn करता है brass and cast iron दोनों है धन रखना होता याद कि brass जैसे बोलेगा जैसे बोलेगा जिरो रेक होगा बस यदना यह बात है अब जाके हम बोलेंगे कि इसमें थोड़ा quick revision का बात है जैसे for cutting of the brass जहां देखा brass उहां पर कौन सा रेक होगा उसके अनसवाइक जिरो रेक एक्चुल माइनस फाइब टू प्लास फाइब होता है आगर एक particular shape का टूल है उसके चक्करमा में 0 रिख देना पड़ेगा इसमें जब single bun cutting करेंगे तो इसका 0 रिख देना पड़ेगा तो यहां तक हम लोगों ने बहुत सोच बीचार किया और basic sub metal cutting हमारा खतम हो गया तो अभी हम जो सोच रहे है कि यहां पर आधा अधुरा शुरू ना करके यहां से काल शुरू करेंगे हम tomorrow हम शुरू करेंगे same time रहेगा अभी जब चलेगा तब दक same time रहेगा time अलब शुरू अद सेम रहेगा अब खतम कब होगा ना जब topic खतम होगा जैसे हमारा basic sub metal cutting खतम हुआ हमने इहां पर खतम कर रहा है और जैसी इसके बाद होगा जैसी इसके बाद होगा यह बोला है कालकूलेटर में बहुत गलतिया करता हूँ कैलकूलेटर का सीरीज का यक कॅ कैलकूलेटर का मेरे पासे यामबा चौडा मैं लिए बना के YouTube में देखे राखा हूं बाट उसके लिए spreadsheet है तो मंदल spreadsheet यूज करें मंदल spreadsheet से आपको आजाएगा मंदल spreadsheet करें प्रीपर यूपीस्टी न प्राइबेट में में एज 23 प्लीज गाइड देखो एज सुधिप चक्रपती आपका एज 27 हो 28 हो तो डाजन मैटर मैटर यह होता है कि आपको कितना बर्निंग डिजार है नहीं तो ऐसा भी होता है कि आपने 20 साल में भी शुरू किया और कुछ नहीं हो पाएगा ऐसा भी हो सकता है और 37 में शुरू कि 38 में आपने नौरिकल ले लिया तो कोई दिक्कत नहीं है तो यह आपका बर्निंग डिजार कितना है उसको पर डिपन करता है बड़ अगर ऐसी है कि मैं बाइदाओ यह कर रहा हूं तो मत करो अगर आपने बोला कि मुझे बर्निंग डिजार है तो दुनिया में हर चीज हो सकता है अमीर खान अभी साधी करने जा रहा है 54 years of age बाकी जो 54 years का है उसको पूछो वो बोलता है मैं तो बुढ़ा हो चुका हूँ आप तो मुझे जो है सिर्फ क्या करना चीए ना वो दुनों हाथ में माला लेके जबना चीए मेरे से तो कुछ हो नहीं पाएगा आप अमीर खान 54 years में जाके जो साधी कर रहा है उसका age 28 years का तो यह जो चीज है आपना अगर दम हो तो आप करो नहीं दम हो तो age से कोई फराग नहीं पड़ता है कोई age बला मेंटर से कोई फराग नहीं पड़ता है तो उसके चक्कर में अगर आपका दम है तो 37 में भी हो जाएगा अगर नहीं है तो आपने 37 में का 28 मैं तो ऐसे ही कर रहा हूँ बाइ डिफॉल्ट आया हूँ देखता हूँ होता है नहीं होता है तो फाल तो क्यूं टाइम उस्ट करो तब मत करो अगर आपका बर्नीन बिजर की मैं करके छोड़ूंगा तो आपका 37 में भी हो जाएगा जीस age में इंटरी करोगे हो जाएगा क्योंकि पूरा mechanical engineering हम 6-7 मैना में पढ़ा देता है और उसके बाद का अगर सब्सक्रिप्शन लोगे तो उसमें आपको सब कुछ फ्री में मिल जाएगा सब कुछ आपको एक साथ मिल जाएगा सिर्फ आपको खूद करते रहना है दीन रात आपको ऐसा नहीं होता है कि हमारे पास class जब होगा तब आना है आपको जब टाइम मिलेंगा ताव पड़ सकता है जीस टाइम आपको पड़ने के इच्छा रात वाज़े पड़ने के इच्छा रात को बार वाज़े पड़ सकता हो यह चीज जो है अभी possible है तो इसके चक्कर में आपके लिए कोई दिक्क्त नहीं रहे हैं लेकिन यह बार्णिंग डिसका है वही कर सकता है नहीं तो कुछ नहीं हो पाएगा लोग फिप्टी फॉर में भी शाधिकर कर रहा है वह भी अठाइस साल का लेड़की तुम जहां पर पोस्ट कर रहे हो ना यहां पर 60,000 स्टूडेंट को मैंने मेट्रियल दे चुका हूं मंडल से अगर मेट्रियल लेना है उसका स्टेंडर्ड जुगाड है कि मंडल को वर्ट से में मेसेज भिजना है कि मुझे स्टाडी मेट्रियल चाहिए फिर आपको स्टाड सारे मंडल दे दिया आप क्या कर रहो एक साल पीछे चल दो मंडल का नमबर सेब नहीं करूँगा तो मंडल का मैसेज आपको तक जाएगा नहीं मंडल को मेसेज भिज़ना होगा उसके बाद आपको सरा मेट्याल कास्टिंग वेलडिंग जितना अप्टेट हो चुका है और अब आपडेंटेटेड मेट्याल अगर चाहिए तो मन्डल से लेना है और अगर आपने इधार उधार से लोगे तो पूरा ना मिलेगा है तिक है मेरा 2007 से मेटियल है अब 2007 बला मेटियल लेकर भोलो गई उसमें अंशान नहीं तो होगा इंसन नहीं उसमें अभी मैंने अब्डेट किया हूं अब्डेट करका ही जो है ऊसका एंसर दिया हूं सक स्श्टिंद्धिद उसके बाद होगा से प्लीज़ में बोला ना fluid machinery, fluid mechanics पहले तो, pahle to fluid mechanics ये, कुछ लोग का ऐसी हाल होता है पहले तो, साधी नहीं हो रहा है साधी कब होगा जैसे ही साधी हो गया उसके बाद दुसरे कभी अच्चा लगता है पहले तो, fluid mechanics कब पढ़ाओगे? fluid mechanics कब पढ़ाओगे? के मैंने फ्रूइड मेंगे शूरू कर दिया अभी एक घंड़े नहीं दो-दो घंड़े करके दिया हूं तू आउर स्पाट डे चलना है आप जैसे तू आउर स्पाट डे चलना है उसके बाद साधी हो गया फिर आप दूसरे का भी भी आच्छा लग रहा है फिर बता फूली स्प्रिट में से साथ साथ होगा ठीक है चलो खूस रहें बाइबाइबाइब आप